madhya pradesh में सरकार बदल गई, लेकिन भ्रष्टाचार के मामले और बढ़ते जा रहे हैं। ताजा मामला हरणगांव थाना क्षेत्र एवं सीहोर जिले के खातेगांव तहसील का है, जहां रेत का काला कारोबार खनन माफियाओं द्वारा धड़ल्ले से किया जा रहा है। देखिए रिपोर्ट। madhya pradesh में सरकार बदल गई, लेकिन भ्रष्टाचार पर लगाम लगने का नाम नहीं है। एक तरफ प्रदेश के मुखिया कमलनाथ का कहना है कि भ्रष्टाचार खत्म होगा, वहीं दूसरी ओर अवैध रेत का काला कारोबार खूब फल फूल रहा है। इस क्षेत्र में अगर देखा जाए तो बड़े पैमाने पर अवैध रेत का कारोबार चल रहा है, जिस पर लगाम लगाने वाला प्रशासनिक अमला बेअसर दिखाई दे रहा है।
दो ही में दे दांगा।
आपको बता दें, यह दृश्य हरणगांव थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम आमला, सगोनिया, विक्रमपुर, मनोरा, पटरानी सहित कई गांवों में देखने को मिलेगा। और इस संबंध में जब ड्राइवर से रॉयल्टी व अन्य कागजात के बारे में पूछा तो उसने बताया कि मेरे पास कोई कागज नहीं है। तो आप सोच सकते हैं किस तरह से क्षेत्र में बिना रॉयल्टी के ट्रैक्टर से रेत ढुलाई हो रही है।
ट्रैक्टर तो नसलंच ट्रैक्टर कागज़ उनके पास हो गए ट्रैक्टर मालिक। अपना पास ड्राइवर पास है का भाई? रॉयल्टी भी कहीं आला रॉयल्टी भी नहीं दी अपना।
बता दें कि सीहोर जिले के नसुलगंज क्षेत्र से खातेगांव तहसील में बालू रेत के ट्रैक्टर आ रहे हैं, जो लगभग 100 किलोमीटर की दूरी पर है। बावजूद इतनी लंबी दूरी के जिम्मेदारों का ध्यान तक नहीं जाता। आखिर क्या वजह हो सकती है जो पूरा प्रशासनिक अमला इन पर कार्रवाई को लेकर नाकाम नजर आ रहा है। Bureau report, MP news, Khategaon.